Nilu's kitchen में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए मार्केट में मिलने वाली काजू पिस्ता रोल जैसे ही एक मिठाई सिखाने वाली हूँ, जिसमें हम काजू का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करेंगे और ये बहुत ही कम खर्च में, बहुत ही कम समय में बनकर तैयार होगी। तो इस त्यौहार पे इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छी बनती है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस मिठाई को बनाने के लिए हमने यहाँ पे ले लिए हैं एक कप मूंगफली के दाने और इसे हमें हल्का सा ड्राई रोस्ट करना है। देखिए, ड्राई रोस्ट करने से इसके जो छिलके हैं वो आसानी से निकल जाएंगे, लेकिन आपको बहुत ही हल्का इसे रोस्ट करना है। और जैसे ये पाँच से छः मिनट के बाद रोस्ट हो जाएगा, तब देखिए इसके छिलके बहुत ही आसानी से निकल जाएंगे। और इसे हल्का सा ठंडा करने के बाद हमें इसे एक किचन टॉवल पे ले लेना है या फिर एक साफ़ सुथरे कपड़े में लेकर आप इसकी पोटली बनाएं और इसे दोनों हाथों से घिस कर या रब करके इसके सारे छिलके हटा लें। देखिए, ये जो तरीका है वो बहुत ही ज़्यादा आसान और बहुत ही अनोखी ट्रिक है ये इस छिलके को निकालने की। और आप देख सकते हैं बहुत सारे जो पीनट्स हैं, जो मूंगफली है, उसके छिलके निकल चुके हैं। और इसी तरीके से इसे दो से तीन बार रब करके इसके सारे छिलके निकाल ले और फली को साफ़ कर ले। अब हमें एक मिक्सी के जार में थोड़ी थोड़ी मूंगफली डालकर इसका पाउडर बनाना है और पिसते वक्त आपको मिक्सी को रुक रुक कर आपको चलाना है, वरना इसका जो ऑयल है वो निकल आएगा। पाउडर बनने के बाद हमें इसे छान लेना है ताकि इसमें जो भी बड़े चंक्स हो या छोटे बड़े टुकड़े हो वो इस छन्नी पे रह जाए और इसका महीन और फाइन पाउडर जो है वो बोल में आ जाए। तो ये देखिए, हमने सारी फली को या मूंगफली को पीस कर इसे छान लिया है और इसे एक बोल में निकाल लेंगे ताकि हमें मेज़रमेंट पता चले। ये देखिए, ये एक बोल है और एक बोल से कम हम लेंगे शक्कर और शक्कर भीगने तक हमें इसमें पानी डालना है लगभग वन फोर कप के करीब। और अब हम इसकी चाशनी बनाएंगे। तो चलिए अब हम गैस की फ्लेम को ऑन करते हैं और इसे चार से पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे। और देखिए, ये हमारी चाशनी बनकर तैयार हो चुकी है। चाशनी बनने के लिए ज़्यादा समय नहीं लगता है क्योंकि हमने इसमें पानी बहुत ही कम डाला है। और यहाँ पे हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो आप देख सकते हैं इसमें तार बनने लगा है। बस इससे ज़्यादा हमें इस चाशनी को नहीं पकाना है, वरना आपकी जो मिठाई है वो बहुत ही ज़्यादा हार्ड बन जाएगी और इसके सुंदर रोल नहीं बनेंगे। अब हमें इसमें डाल देना है ये मूंगफली का पाउडर। और अब हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल धीमा या स्लो कर देंगे क्योंकि अब हमें बाकी का सारा प्रोसेस धीमे आंच में ही करना है। तो देखिए, अब जो पाउडर है, फली का पाउडर है, वो चाशनी में अच्छे तरीके से मिक्स हो चुका है।
और अब हम इसमें डालेंगे लगभग तीन टेबल स्पून मिल्क पाउडर और वन टीस्पून डालेंगे देसी घी। जी हाँ, ये दो इंग्रेडिएंट हमारे मिठाई को बहुत ही ज़्यादा स्मूथ, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही जायकेदार बनाएगा। तो चलिए अब हम इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जिन्हें भी मूंगफली का टेस्ट पसंद नहीं है वो इसके अंदर कोई भी फ्लेवर डाल सकते हैं, इलायची का फ्लेवर भी डाल सकते हैं या फिर काजू का मार्केट में एसेंस पे आता है वो भी आप डाल सकते हैं। तो ये देखिए, ये दोनों चीज़ें अच्छे से मिक्स हो चुकी है। अब हमें गैस की फ्लेम को थोड़ा सा बढ़ा देना है और इसे सिर्फ और सिर्फ एक से दो मिनट के लिए ही पकाना है। तो ये देखिए, इसमें बड़े-बड़े बबल्स आने लगे हैं और अब हम एक मिनट के बाद गैस को बंद कर देंगे। तो देखिए, हमने अब गैस को बंद कर दिया है और बंद करने के बाद हमें देखिए मिठाई का जो मिश्रण है उसे कढ़ाई में लगातार चलाते रहना है ताकि इसकी जो हीट है वो कम हो जाए और इसकी कुकिंग प्रोसेस रुक जाए। तो ये देखिए, अब हम इस मिश्रण को कढ़ाई में अच्छे से फैला देंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए और इसे पाँच से सात मिनट ऐसे ही हम छोड़ देंगे। अब पाँच से सात मिनट हो चुके हैं। अब हम यहाँ पे ले लेंगे एक प्लास्टिक का पेपर या फिर आप एक बटर पेपर भी ले सकते हैं या फिर मार्केट में मिठाई बनाने वाला पेपर आता है उसे भी ले सकते हैं। उसके ऊपर हम ये मिठाई का मिश्रण डाल देंगे और देखिए पाँच से सात मिनट के बाद ये हल्का सा थिक हो चुका है और हल्का हल्का इसके ऊपर ड्राई एक टेक्सचर आ जाता है। लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं, आज मैं आपको बहुत ही अच्छी ट्रिक बताने वाली हूँ। तो ये देखिए, इसके ऊपर हम थोड़ा सा घी लगा देंगे और इसे अच्छे तरीके से हम मसलेंगे। जी हाँ, ऐसे मसलने से इसके अंदर की जो ड्राइनेस है वो ख़त्म हो जाएगी और मिठाई काफ़ी स्मूथ और बहुत ही बढ़िया बनेगी। तो ये देखिए, बहुत ही अच्छा स्मूथ हमारा ये मिठाई का मिश्रण अब बन चुका है। अब हम इसमें से एक थोड़ा सा डो जो है उसे निकाल लेंगे साइड में और इसमें हम डालेंगे ग्रीन कलर। जी हाँ, आज हम दो अलग कलर के, मतलब दो अलग प्रकार के या दो अलग कलर के हम रोल बना रहे हैं, दो कलर के रोल बना रहे हैं। तो इसके लिए हमने ये ग्रीन कलर का रोल तैयार कर लिया है और इसे हमें इस तरीके से फैलाकर इसका पतला रोल बनाना है। ये देखिए, हम इसे किस तरीके से फैला रहे हैं और इसी तरीके से हमें अब वाइट कलर का डो ले लेना है, मिठाई का मिश्रण ले लेना है और इसे फिर से हमें मसलना है, क्योंकि ये ऐसे ही अगर रहेगी तो सूखने लगती है। तो हमें इसे मसल कर फिर से इसे चिकना करना है और फिर इसकी मिठाई बनानी है। तो अब हमने इसे प्लास्टिक के पेपर पर फिर से रख लिया है, कवर करके हम इसे बेल रहे हैं और इस तरीके से बेलने से ये बहुत ही अच्छी तरीके से देखिए रोल होती है और बिना फटे या बिना बेलन पे चिपके ये आसानी से फैल जाती है।
अब ये देखिए हमने इसे थोड़ा सा पतला बेला है और अब हम साइड के एजेस को हटाकर इसे एक रेक्टेंगल का शेप देंगे और लगभग दो इंच के चौड़ाई में, मतलब दो इंच मोटाई की हम इसके पट्टियाँ बना लेंगे ताकि इसके बीच में हमें ग्रीन कलर का रोल स्टफ़ करना है। तो ये देखिए हमने इस पट्टी के ऊपर ग्रीन कलर का रोल रख दिया है और अब हम इसे कवर करेंगे। कवर करते वक्त आपको ध्यान रखना है कि आपको इसे बहुत ही टाइटली इसे पैक करना है, बिल्कुल इसमें एयर या हवा नहीं जानी चाहिए, वरना आपका रोल अच्छा नहीं बनेगा। तो देखिए पहली लेयर को हमने अच्छे से चिपकाने के बाद फिर हमने इसे रोल किया और आखिरी का जो एजेस है उसे अच्छे तरीके से हम चिपका रहे हैं। ऐसे ही इसे रोल बनाना है, वरना आप जैसे ही इसे रोल करेंगे तो ये दोनों डो या दोनों मिठाई आपस में नहीं चिपकेगी और अच्छे से ये रोल नहीं बनेगा। तो ये देखिए हम इसे हल्का हल्का प्रेस करते हुए रोल कर रहे हैं और हल्का फैलाते जा रहे हैं ताकि इसका एक परफेक्ट शेप का रोल बन जाए। ये देखिए हमारे सारे रोल तैयार हैं। अब हम इसके ऊपर लगा देंगे चांदी का वर्क। अब यहाँ पे मैं थोड़ा-थोड़ा चांदी का वर्क लगा रही हूँ और सारे रोल पर लगा दूँगी और अब मैं इसे काटूँगी। काटते वक्त आप देख सकते हैं कि जो मिठाई है वो ना तो चाकू पे चिपक रही है और ना ही ज़्यादा चिपचिपी है। बहुत ही ज़बरदस्त ये हमारे रोल बनकर तैयार हो चुके हैं। बिल्कुल ऐसा लग रहा है कि महँगी मिठाई जो हल्दीराम पे मिलती है, फिर बड़े-बड़े शॉप पे मिलने वाली ये मिठाई की तरह ही ये साधारण कम खर्च में बनने वाली मिठाई तैयार हो चुकी है। इसके सामने अच्छे काजू की मिठाई भी फुल हो जाएगी। अगर आपको रोल नहीं बनाना तो आप इसकी कतली भी बना सकते हैं, जैसे हमने साइड पे रखी है। अब ये हमारी मिठाई तो बनकर तैयार हो चुकी है। अब आपको ये रेसिपी कैसी लगी मुझे ज़रूर बताइएगा, बनाकर देखिएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।